अगला क्वेश्चन देखिए, अगला इसमें कहा गया है the flow speed of water varies. अब इस बार हम ऐसी रिवर में हैं जहाँ पे फ्लो वेलोसिटी वेरी कर रही है जी, और धीरे धीरे that is the distance in metres from the bank. So अगर मान लीजिए ये रिवर है तो इधर की तरफ ये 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 डिस्टेंस z दी हुई है, तो जैसे जैसे स्विमर और दूर जाता जा रहा है वेलोसिटी बढ़ती जा रही है जी। रूट z दी हुई है वेलोसिटी, ये तो वन है ना, तो रूट z वेलोसिटी दी हुई है। अब वो ए पॉइंट पे एंटर करता है जी, ए पॉइंट पे एंटर करता है और हमेशा अपने आप को रिवर फ्लो से नॉर्मल रखता है जी, हमेशा अपने आप को रिवर फ्लो से नॉर्मल रखता है। लेकिन बिकॉज ऑफ दिस वेलोसिटी वो थोड़ा इधर की तरफ ड्रिफ्ट करने लगता है, लाइक कुछ इधर की तरफ जाने लगता है। तो देखिए मान लीजिए वो z डिस्टेंस पे पहुंच गया जी, अगर z डिस्टेंस पे पहुंच गया तो along the, along this line, along this line उसका वेलोसिटी फिक्स है टू, तो अलोंग दिस लाइन हम कह सकते हैं डिस्प्लेसमेंट z हुआ, z बराबर टू टी हो गया जी। बहुत सिंपल सी बात है। अब बात करते हैं यहाँ पे उसकी वेलोसिटी क्या होगी, तो इधर की तरफ जो वेलोसिटी होगी v, वो यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। इधर की तरफ क्या वेलोसिटी होगी, जो रिवर की वेलोसिटी होगी वही स्विमर की वेलोसिटी होगी, ठीक है, क्योंकि जितना रिवर ड्रिफ्ट कर रही है उतना ही स्विमर ड्रिफ्ट करेगा, तो उसकी जो वेलोसिटी अलोंग द रिवर है वो हो जाएगी रूट जेड। रूट जेड का मतलब है रूट टू टी। अब आपको निकालना है कि जब उसकी drift, what is the drift down stream by the time his perpendicular distance from bank is 20 metre. देखिए अगर वो एक सेकंड में दो मीटर चलता है, जैसा कि यहाँ पे लिखा है, यस कहाँ लिखा है ये देखिए, अगर वो एक सेकंड में इधर की तरफ दो मीटर चलता है तो इधर की तरफ 20 मीटर चलने में उसे 10 सेकंड लगेंगे, तो भाई 10 सेकंड का टाइम लगने वाला है। और ड्रिफ्ट कितनी होगी, तो ड्रिफ्ट इस वेलोसिटी से होगी, तो क्लियरली जो ड्रिफ्ट की वैल्यू होगी उसको हम कह सकते हैं इंटीग्रल वी डी टी, और कितनी देर में, जीरो से 10 सेकेंड में। तो आपको ये इंटीग्रेट करना है स्क्वायर, सॉरी आपको इंटीग्रेट करना है जीरो से टेन और two t, what is two t, two t root two t और डी टी, इसको इंटीग्रेट करना, that that's not I think very difficult. Answer सारे डेसिमल में है, इसका मतलब इसे करना ही पड़ेगा आपको, और इसको सॉल्व करके आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं कि क्या ड्रिफ्ट आएगी।